हमारे सबसे ज्यादा लोग कहाँ हैं? किसान, 45.5% के करीब। पिछले आठ साल के अंदर सेंटर के अंदर सिर्फ सात लाख जॉब्स लगी हैं, बाईस करोड़ बच्चों ने अप्लाई किया था, बाईस करोड़ एप्लीकेशंस हमारे यहाँ पे लगी हैं। मतलब सौ बच्चे अगर अप्लाई कर रहे हैं तो मुश्किल से एक का सिलेक्शन हो पा रहा है। ये जिसकी दो साल बाद भी सैलरी टेन से थर्टी थाउजेंड में है, गवर्नमेंट एग्जाम एक बेटर अपॉर्चुनिटी रहेगी।
आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों के लिए एक छोटा सा मैसेज। थोड़ा समय कम था तो यार इसी वीडियो में हमें ये मैसेज ऐड करना पड़ा कि भाई बच्चों की एक रिक्वेस्ट थी, तो हमने डिसाइड किया है कि Twenty August की शाम छः बजे तक हम सभी बच्चों के लिए एक ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट कर रहे होंगे वेबसाइट डेवलपमेंट के बैच के ऊपर, और इसमें आपकी श्रद्धा मैम पढ़ा रही होंगी। तो जो भी बच्चा कोडिंग के अंदर आ रहा होता है उसके लिए डेवलपमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, इसमें लाखों जॉब्स होती हैं और भाई इसके लिए हम अगले साढ़े चार महीने डेडिकेट कर रहे होंगे। तो जो सीरियस है, जो मेहनत डाल सकता है अगले साढ़े चार महीने, वो बच्चा मैम से आके पढ़ सकता है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अपना कॉलेज वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा।
एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि भाई हमारे लिए सरकारी नौकरी अच्छी है या फिर हमारे लिए प्राइवेट सेक्टर अच्छा है, सेल्फ एम्प्लॉयड रहना अच्छा है। तो ये सारी चीजों को डिस्कस करने के लिए, क्योंकि इसमें कोई येस और नो आंसर नहीं है, इसमें काफी सारे if but else और अलग-अलग स्थितियां हैं, हर व्यक्ति का अपना एक बैकग्राउंड है, पर फिर भी सारी चीजों को समेटते हुए कुछ ऐसी एक टाइमलाइन से बनाएंगे जिससे कि आपके लिए बड़ा आसान हो जाए। प्राइवेट सेक्टर जब भी व्यक्ति सोचता है तो सोचता है तीस चालीस पचास हजार की जॉब या इंजीनियरिंग में एक लाख। गवर्नमेंट एग्जाम के बारे में जब भी बंदा सोचता है सबसे पहले आईएएस आता है उसके दिमाग में, फिर आईपीएस आईएफएस, फिर लोग सोचेंगे पुलिस इंस्पेक्टर बनना है, फिर सोचेंगे कि भाई इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनना है, फिर ये सारी चीजें आती हैं। पर रियलिटी काफी डिफरेंट है। प्राइवेट सेक्टर की भी एक अलग डेफिनेशन है और गवर्नमेंट सेक्टर की भी मैक्सिमम वैकेंसी कहां है उसकी एक अलग पिक्चर है। और ये सारी चीजें जब हम एक पन्ने पर लेकर आ जाए, एक आईएएस को आप प्राइवेट सेक्टर में किसके इक्विवेलेंट कंपेयर कर सकते हो, आपके लिए कौन सी कॉल बेहतर रहेगी? क्या नब्बे परसेंट से ऊपर वाले लोग ही गवर्नमेंट सेक्टर में अप्लाई करें या कोई भी कर सकता है, या करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए? और आने वाले समय के अंदर इंडिया अगले तीस सालों में किस डायरेक्शन में जा रहा होगा? एक जो यार डेवलपिंग नेशन, जब हम जान लो एकदम से आजाद हुए, उस दौरान क्या होता था, सरकारी जो जॉब्स हैं वो बड़ी अच्छी मानी जाती थी, क्योंकि प्राइवेट जॉब्स इतनी थी नहीं। सरकारी जॉब स्टेबिलिटी भी दे रही है, हेल्थ केयर भी प्रोवाइड दे रही है, इज्जत नाम सारी चीजें दे रही है, तो तब सरकारी जॉब्स का एक भारी हाथ होता है। फिर धीरे धीरे जैसे देश का डेवलपमेंट होना स्टार्ट होता है, प्राइवेट सेक्टर स्ट्रांग होना बनना स्टार्ट होता है। और जैसे अब आप डेवलप्ड नेशन को देखोगे, आप यूरोप में जाके देखोगे, आप यूएस में जाके देखोगे, तो वहां प्राइवेट सेक्टर गवर्नमेंट के ऊपर जा चुका है, क्योंकि आपके एक्सपेंसेस इतने ज्यादा बढ़ चुके होते हैं लाइफस्टाइल के, आपका किराया हो गया, आपके रहने के हो गए, आज के दिन आपको जोमैटो भी चाहिए तो नेटफ्लिक्स भी चाहिए तो प्राइम भी चाहिए, तो वहां पे गवर्नमेंट सेक्टर वाला व्यक्ति है उसकी तो एक क्षमता लिमिट आ जाती है, और प्राइवेट सेक्टर में अगर कोई हाई इनकम सैलरी वाला है तो वो एक स्ट्रॉन्ग सेगमेंट बनना लग जाता है। अब इंडिया भी आज के दिन एक ऐसी पोजीशन पे बैठा हुआ है कि हमारी सारी की सारी जो यंग पॉपुलेशन है, तीस साल से कम उम्र में आधी से ज्यादा पॉपुलेशन है, जिसका मतलब यह है कि अगले तीस साल में हम सबसे बड़ी यूथ निकल के आने वाले हैं। हम चाइना को ऑलरेडी सरपास कर देंगे अगले तीस साल के अंदर, जितनी हमारी वर्कफोर्स होगी उससे, जिसका मतलब यह पूरा दुनिया बूढ़ा हो रहा होगा और इंडिया जवान हो रहा होगा, और इंडिया का सर्विस सेक्टर मैक्सिमम जीडीपी को लेकर जा रहा होता है। इंग्लिश आती है हमें अनलाइक चाइनीज। पूरी वर्ल्ड अभी ये देख रही है कि यार चाइना का हमें एक बैकअप ऑप्शन चाहिए, हमें एक सेकंड इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो चाहिए, क्योंकि भाई चाइना एक ऐसी कंट्री है जहां पे पॉलिसीज एकदम से बदल बदल जाती है। इंडिया एक डेमोक्रेटिक नेशन है और यहां पे इंग्लिश स्पीकिंग पॉपुलेशन है।
जिस इंग्लिश से शायद बचपन में हम डरते थे, अब वो आने वाले टाइम में शायद हमारी स्ट्रेंथ बन जाएगी, जहाँ पे हमें अपनी लैंग्वेज तो आती है हिंदी या अपनी स्टेट की, साथ में इंग्लिश की वजह से आप ग्लोबली वो सर्विसेज प्रोवाइड कर पाओगे। एक समय होता था भाई, आज से सात आठ साल पहले जो लोग बाहर जाते थे तो हमने अपने स्कूल में निबंध लिखे थे, एसेज लिखते थे कि ब्रेन ड्रेन हो रहा है, इंडिया का क्या होगा। आज के दिन रिवर्स ब्रेन ड्रेन हो रहा है, बाहर के लोग कह रहे हैं इंडिया में ग्रोथ आने लग गई है, वापस आ जाए क्या। अमेरिका आज से कुछ साल पहले, मतलब पचास साठ साल पहले यूँ कहते थे द अमेरिकन ड्रीम, आपने सुना होगा कि अमेरिका काफी कैपिटलिस्ट सोसाइटी है, पैसा कमाओ पैसा कमाओ, बड़ा करो बड़ा करो, इस तरीके से रहता है वहां पे। तो जो दो जनरेशन पहले उन्होंने अमेरिका को ऐसे बढ़ते हुए देखा है, उन्होंने वो फ्लाईओवर बनते हुए देखे हैं, वो बड़े बड़े हाईवे बनते हुए देखे हैं, वो बड़े बड़े इमारतें बनते हुए देखे हैं। आप और हम वो जनरेशन होने वाले हैं जो इंडिया को अपनी आँखों के सामने अगले तीस से चालीस सालों में अपने पीक पे जाते हुए देखेंगे। आज जहां पे हम पांचवी पोजीशन पे हैं पूरी वर्ल्ड में इकोनॉमिक पावर के हिसाब से, आने वाले समय में हम थर्ड पे आएँगे मात्र अगले पाँच साल के अंदर, और उसके बाद अगले बीस से तीस सालों के अंदर इंडिया एक सुपर पावर बन रहा होगा। दो हज़ार पचास और साठ में हम जिंदा होंगे ये देखने के लिए कि कैसे हमारा जो एक नेशन था, मतलब वो कैसे एक सुपर पावर बन रहा है। तो ये सबसे पहले तो ये जो अमेजिंग जर्नी होने वाली है, इसके लिए हमें बड़ा एक्साइटेड रहना है। काफी बार आप सोशल मीडिया के ऊपर देखते होंगे कि भाई फलाना टेक्नोलॉजी आ गई है, पता नहीं जॉब्स चली जाएँगी, ये चला जाएगा वो चला जाएगा। देखो यार, मार्केट में नेगेटिव इमोशन ज्यादा सेल होता है, ये हमें भी पता है। कहीं पे सड़क पे लड़ाई होती है तो सारे लोग इकट्ठा होकर देखने लग जाते हैं, उसी प्रकार का ये इमोशन है। बट एक्चुअल रियलिटी में क्या हो रहा है कि 2016-17 में जहाँ पे मात्र कुछ गिने चुने स्टार्टअप हुआ करते थे, आज के दिन 2023 में वो नंबर नब्बे हजार के ऊपर जा चुका है। जब वो इतना, हाँ नब्बे के नब्बे हजार बड़ा सक्सेसफुल नहीं है, पर जितना बड़ा फनल बनना जाता है उतनी और जची है, हर एक व्यक्ति कुछ कुछ और इंप्लॉयमेंट देता जा रहा है। तो आने वाला समय इंडिया का है, और एक, एक वेव बनती है ना यार, तो जैसे वेव बन रही है और मान लो अगले अगले तीस चालीस साल हमारे हैं, और आगे अभी हम 2025 2023 में यहाँ पर हैं, और यहाँ पे अगर आपने राइट टाइम पे राइट अपॉर्चुनिटी सीज कर ली तो इस चढ़ती हुई वेव के साथ साथ आप भी अपनी लाइफ में काफी अच्छा एक जंप ले सकते हो। हमें वेव मिल चुकी है, हम राइट टाइम पे राइट कंट्री में पैदा हो गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास ये एज है, इसको माइंड में रखना है। हम जितने भी फाउंडर्स के साथ यार मिलता हूँ, इनफैक्ट कभी सीए फर्म से मिलते हैं, सीए फर्म्स वो होती है जहाँ पे मतलब सौ सौ दो सौ दो सौ कंपनीज के है ना वो मैनेज कर रहे होते हैं, तो हर जगह बताते हैं यार अमन हर एक व्यक्ति हायर कर रहा है, नए टैलेंट को वो अपने साथ जोड़ना चाह रहा है, और जितनी भी आपकी और टूल्स मिल रहे हैं इन सबसे हमारी एफिशिएंसी बढ़ेगी, लोगों के वर्किंग आवर्स, जीवन आसान होगा, एफिशिएंसी बढ़ेगी और, और नए प्रकार के जॉब्स आ रहे होंगे। जो हम कहते हैं ना इंडिया में मेडिकल में यार इतने लोग जा रहे हैं, इंजीनियरिंग में इतने जोरा लोग जा रहे हैं, ये सारे के सारे लोग वर्ल्ड को पावर दे रहे होंगे। इसके ऊपर हमने पहले भी वीडियो बनाए हैं, पर आज हम बात कर रहे होते हैं गवर्नमेंट एग्जाम और प्राइवेट एग्जाम, प्राइवेट सेक्टर में आने वाले समय में हमारे लिए कौन सा ठीक रहेगा। कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं यार, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर का मतलब ये नहीं होता कि एक लाख की जॉब, और गवर्नमेंट सेक्टर का मतलब ये नहीं होता कि सारे लोग आईएएस बन जाएँगे।
आज सारी चीजें को मैं जल्द में कंपेयर करने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे मैंने प्राइवेट सेक्टर की सैलरी को लिख रहा हूँ कि मान लो कोई ऐसा व्यक्ति जिसकी दस हजार सैलरी है, फिर कोई ऐसा व्यक्ति भी होगा जिसकी शायद तीस हजार सैलरी है, कोई ऐसा व्यक्ति भी होगा जिसकी साठ हजार सैलरी है, कोई ऐसा भी होगा जिसकी एक लाख सैलरी है, और कुछ ऐसे भी होंगे जिनकी एक लाख से ऊपर है। और ये हम आपकी ज्वाइनिंग सैलरी नहीं, सैलरी आफ्टर टू इयर्स की बात कर रहे हैं। भैया ये दो साल के बाद की क्यों ले रहे हो? क्योंकि गवर्नमेंट एग्जाम की भी जब तैयारी करते हैं ना, तो गवर्नमेंट एग्जाम भी तीन साल ले लेता है यार। एक व्यक्ति ऑन एवरेज मिनिमम तीन साल लगा देता है, तब जाके सरकारी में कहीं प्लेस हो रहा होता है। तो मेरा मानना यह है, जो आप हमने गवर्नमेंट सेक्टर क्या देता है, पहली बात तो वो रिस्पेक्ट देता है, स्टेबिलिटी देता है, सिक्योरिटी देता है। बीमार हो गया कोई घर परिवार में तो सरकार आपका हेल्प करेगी। तो ये सारी जब चीजें रखते हैं तो शादी के प्रोस्पेक्ट्स भी आपके बढ़ जाते हैं। इसलिए अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी दो साल बाद भी सैलरी टेन से थर्टी थाउजेंड में है, तो यहाँ पे एनी डे गवर्नमेंट एग्जाम एक बेटर अपॉर्चुनिटी रहेगी as compare to private. Private में ना यार सिर्फ ऐसा नहीं होता कि आप अच्छे सुंदर ऑफिस में बैठ के काम कर रहे हो। एक ऐसा व्यक्ति जो फैक्ट्री के अंदर काम कर रहा है, एक ऐसा व्यक्ति जो शायद किसी माइन के अंदर काम कर रहा है या कहीं कैजुअल वर्कर है, ये सारे लोग भी प्राइवेट सेक्टर के अंदर हैं जो शायद महीने के आठ हजार, दस हजार, बारह हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार इस रेंज के अंदर काम कर रहे होते हैं। ऐसे व्यक्ति के लिए अपने परिवार को उठाने का सबसे स्ट्रांग जरिया यह है कि वो इधर आ जाए। बस दिक्कत यह है कि यहां पे बहुत हैवी कंपटीशन है, वो उसके ऊपर हम आगे जाते हैं। अगर आप तीस से साठ हजार के ब्रैकेट में आते हो, मुझे लगता है आपको अपने आप से पूछ लेना चाहिए, क्या मैं वो व्यक्ति हूं, क्या मैं वो व्यक्ति हूं जो दिन के दस से ग्यारह घंटे पढ़ाई कर सकता है अगले दो से तीन साल? और अगर मुझे कहीं दिल्ली, मुखर्जी नगर कहीं भी जाके शिफ्ट होकर पढ़ाई करनी पड़ी और साल के डेढ़ से तीन लाख रुपए मेरी पढ़ाई के ऊपर लगे, तो क्या मैं दो से तीन साल निवेश कर सकता हूं? यहाँ पे यार ये फर्क नहीं पड़ता आपके नाइंटी परसेंट, हाँ नाइंटी परसेंट से ऊपर वाले बच्चे हो आपकी तो डेफिनेटली ये पता चलता है मेहनती बच्चों के चांसेस ज्यादा है। पर ऐसे भी कई व्यक्ति आपको मिलेंगे जिनके सत्तर परसेंट से ऊपर है और आईएएस एग्जाम उन्होंने क्रैक किया है। तो यहाँ पे आपको अपने आप से ऑनेस्ट रहना है, घर वालों को बुद्ध मत बनाना है यार। हमने कई सारे बच्चे देखे हैं वो बस अपने घर से बाहर निकलना चाहते हैं कि यार घर में इतनी ज्यादा रिस्ट्रिक्शन है, मम्मी सुबह शाम चपड़ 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 करते हैं, हम तो भाई जवान हो गए, उन्नीस बीस इक्कीस साल के हो गए, बाईस साल के हो गए, घर से बाहर निकलना है तो कोचिंग के बहाने से भाई बाहर चले जाएंगे। अब हम आजाद पंछी हैं। पर यार आजाद पंछी नहीं है, असली में आपको तब मजा आएगा जब आप अपनी एक इनकम अर्न करना स्टार्ट कर जाओगे, तब समाज में घर परिवार वाले भी इज्जत से देखते हैं। उससे पहले इज्जत प्राप्त करना थोड़ा सा कठिन होता है यार। अगर आप सिक्सटी से इस वाले, और इसमें मैं एक चीज और कहना चाहूंगा, कुछ ऐसे लोग होंगे जो मान लो क्रिएटिव फील्ड के अंदर है, अब आपको लगता है कि यार हाँ मैं इस काम में अच्छा हूं, आप इस सेक्टर में रह जाओ, एक अपने लिए पार्टनर ढूंढ लो जो वर्किंग है, तो आपका एक सैलरी अच्छा ब्रैकेट बन जाएगा। और आने वाले पांच दस पंद्रह बीस साल में जो मैंने इंडिया का बढ़ता हुआ कर्व दिखाया था, उसके बेनिफिट की वजह से आने वाले समय में आप एक अच्छा सैलरी अपने लिए कर पाएंगे। तो ये एक ऐसा है जहां पे अपने आपको अपने आप से पूछना है। जैसे ही साठ हजार से एक लाख या इसके ऊपर वाले में जाते हैं, मुझे लगता है आप एक ऐसी जगह पे आ जाते हो जहां पे धीरे धीरे प्राइवेट सेक्टर जो है वो आपको एक ठीक ठीक एडवांटेज देना लग जाता है। यहाँ पे यार जब हम एक लाख बोलते हैं ना, वो जमाना अब जा चुका है जहां पे सिर्फ दोनों पार्टनर में से एक ही व्यक्ति काम कर रहा होता था। आज के दिन हम जब भी यंगस्टर्स को देखते हैं, वो चाह रहे होते हैं कि भाई मेरा पार्टनर भी मेरे बराबर काम कर रहा हो।
तो ऐसे के अंदर अगर आपकी साठ हजार से एक लाख की तनख्वाह है दो साल बाद और आपके पार्टनर भी कुछ अच्छा इक्विवेलेंट कर रहा है, तो आप अपनी फैमिली के लिए कलेक्टिव एक बढ़िया इनकम कर पाते हो, एक लाइफस्टाइल है जिसे आप इंजॉय कर पाते हो। क्योंकि गवर्नमेंट एग्जाम के जहां बहुत सारे प्रोज हैं, वहीं पे साथ में कुछ कॉन्स भी आ जाते हैं। एक प्राइवेट सेक्टर का जो व्यक्ति है वो अर्बन एरियाज में रहता है, बड़े शहर जैसे कि दिल्ली, मुंबई, पुणे, बैंगलोर, इनके अंदर रहता है। वहीं पे गवर्नमेंट एग्जाम के, गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर आपकी लोकेशन की कोई गारंटी नहीं होती। इनफैक्ट अगर आप आईएएस भी बन जाते हो तो आपको इंडिया के अंदर कौन सा कैडर मिलेगा, ऐसा भी हो सकता है एक आईएएस ऑफिसर है जो राजस्थान से बिलोंग करता है पर उसे केरला का कैडर मिल गया और वाइस वर्सा भी हो गया, तो आपका खाना बदल गया, आपका एनवायरनमेंट बदल गया, आप घर परिवार से दूर हो गए और हमेशा के लिए हो गए। तो इस तरह के कई सारे इंस्टेंसेस हो जाते हैं। प्राइवेट वाला तो क्या है, दो साल बैंगलोर में रहेगा, तीसरे चौथे साल दिल्ली गुड़गांव में आ जाएगा, फिर वो हैदराबाद चला जाएगा, फिर कहीं एक जगह स्टेबल हो जाएगा जहां उसका मन करा, क्योंकि वैकेंसीज लाखों में है। ठीक है, तो अब ये मोटा मोटा मैंने यहाँ पे कुछ बनाने की कोशिश करी। अब आपका एक यहाँ पे आ सकता है, भैया ये आप क्या बोल रहे हो, आईएएस बन जाते हैं, आईएएस तो एनी डे बेटर है एक लाख की जॉब से। गवर्नमेंट एग्जाम में यार सबसे ऊपर मानते हैं कि यार आईएएस है। अब आईएएस को प्राइवेट सेक्टर के सबसे जो टॉप चीज है उसके साथ कंपेयर करके मैं बस एक डिफरेंट यहाँ पे पर्सपेक्टिव देना चाहूंगा, जो कि होते हैं हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स। ये वो व्यक्ति है जिन्होंने प्राइवेट सेक्टर या सेल्फ एम्प्लॉयड या बिजनेस के माध्यम से अपनी हाई नेटवर्थ बनाई है। अब आईएएस के अंदर पर्क्स क्या होते हैं कि यार आपकी एक बढ़िया आपको सैलरी मिल जाती है जो कि रेंज करेगी फिफ्टी सिक्स थाउजेंड से लेकर करीबन दो लाख तक, डिपेंडिंग अपॉन आपका कितना वर्क एक्सपीरियंस है। जो इनका घर होता है वो इतनी बड़ी साइज का होता है, अगर एक प्राइवेट व्यक्ति उसको लेना चाहे तो उसका मिनिमम पांच लाख का किराया आ जाएगा, कुछ के तो एकड़ के अंदर घर है। अगर आप इनकी बाकी इनको जो वर्क और पर्क्स मिलती हैं, हेल्थ केयर मिलता है, आप किसी भी आईएएस को देखना उनके पास, इनके पास एक से दो गाड़ियां होंगी, ड्राइवर होगा, साथ में गनमैन होंगे, खाना बनाने वाला कोई होगा, बच्चों को स्कूल ले जाने वाला कोई होगा, ये गार्डन को साफ रखने वाला कोई व्यक्ति होगा, मतलब पूरा का पूरा सिस्टम दिया जाता है। इन सात आठ दस लोगों का, ये तो मैं कम बता रहा हूं, पूरी फोर्स होती है इनके पास। अगर एक व्यक्ति खुद के लिए भी इतना इकोसिस्टम बनाना चाहे प्राइवेट सेक्टर का, तो उसके लिए कम से कम आपको बता रहा हूं इससे कहीं ज्यादा निकलेगा, तीन लाख पर मंथ तो वो हो गए, बाकी पर्क्स हो गए। मैं अगर मोटा मोटा कम कम करके भी बताऊं तो ये अमाउंट सरकार दस लाख पर मंथ के करीब एक आईएएस ऑफिसर के ऊपर निवेश करती है। हाँ, कैश कंपोनेंट उनको जो बैंक में मिलता है वो इतना, पर इतनी सर्विसेज वो एंजॉय करते हैं as an IAS officer, which is equivalent to around one point two crore का पैकेज पर मंथ। और सिर्फ पैकेज के लिए लोग नहीं बनते आईएएस ऑफिसर, वो बनते हैं रिस्पेक्ट के लिए, प्लस इसके साथ जो पावर एंड अथॉरिटी आती है लोगों को सर्व करने की, उसके लिए। अब इसके इक्विवेलेंट क्या होता है? इसके इक्विवेलेंट यार हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स है। इंडिया के अंदर करीबन तेरह हजार लोग हैं जिनकी नेटवर्थ दो सौ चालीस करोड़ के ऊपर है। ये वो हैं बस जो पेपर पे दिखाई दे रहे हैं, असलियत में शायद ये नंबर और ज्यादा आपको मिल सकता है। करीबन आठ लाख लोग हैं जिनका नेटवर्थ आठ करोड़ के ऊपर आपको मिल जाएगा। इससे ज्यादा नंबर रियलिटी में, एक्चुअलिटी में आपको मिलेगा। आईएएस का वैकेंसी यार अस्सी निकलता है, सारे मिला मिलू के भी आप आठ सौ भी अगर मान लो, मतलब जो एक बार में सिविल सर्विसेज में सीट मिल, आईएएस आईपीएस सारा मिला मिलू के आठ सौ 800 से हज़ार के बीच में वो चीज़ वेरी करती है, हर साल निकलती है, तो उतना आप मल्टीप्लाई करते रहो तो करीबन करीबन आप कह सकते हो कि एक शार्क टैंक आपने सबने देखा है, राइट। अब शार्क टैंक के किसी भी जज से आप पूछो कि भाई आप आईएएस ऑफिसर बनना चाहते हो या फिर आप जो अपना काम करना चाहते हो वो करना चाहते हो, तो वो व्यक्ति खुद कंफ्यूज हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही बहुत बढ़िया चीज है, बस अपनी अपनी कैटेगरी में पीक है। इधर के फायदे कुछ और हैं, रिस्पेक्ट, सिक्योरिटी वो सारा मिलता है। इधर के फायदे कुछ और हैं कि ये व्यक्ति एक अच्छी लाइफस्टाइल जी सकता है, जो पैसा कमाया है उसको निवेश कर सकता है, फैमिली को ज्यादा टाइम दे सकता है, चाहे तो दिल्ली में रह सकता है, बैंगलोर में रह सकता है, मुंबई में रह सकता है या किसी और देश में जाकर रह सकता है। इस व्यक्ति का लिमिटेशन यहाँ आ जाता है कि एक कैडर सीमित हो जाता है, अपने स्टेट का कैडर मिल गया तो वो लॉटरी, अपने स्टेट का नहीं मिला तो व्यक्ति को मैनेज करना पड़ता है। बाकी कुछ इसी प्रकार के सामनाम, जैसे मेरे अभी कुछ दोस्त हैं, उनका सरकारी में मान लो जैसे सिलेक्शन हुआ तो वो बड़े खुश होते हैं, पर फिर इवेंचुअली उनका एक थोड़ा सा प्रॉब्लम जहां आता है कि अब हमारा पार्टनर कौन हो, कि मान लो फॉर एग्जांपल मेरी झारखंड के अंदर जॉब लग गई, अब झारखंड के अंदर मेरे को ऐसा पार्टनर चाहिए जो मेरे साथ आ सके और वर्किंग भी हो, अब पर मान लो उस स्टेट में उतनी अपॉर्चुनिटी ना हो या कोई और दिक्कत आ जाए या आपके, समझ रहे हो, तो वहां पे थोड़ा सा दिक्कत मिलता है। तो हर एक का अपना प्रो एंड कॉन है। अब इसमें हमारा एक डाउट आता है कि भैया इसका तो हमें रोड मैप पता है, सारी Government Jobs का भी हमें रोड मैप पता है, पर इनका यार हमें रोड मैप नहीं पता। अब इसका उत्तर मैं ये देना चाहूंगा कि यार देखो, रोड मैप किसी को नहीं पता होता, पर हाँ आप जब एक दो साल काम करते हो अपने किसी भी सेक्टर के अंदर और फिर जब आपका खुजली मचती है कि यार ये मैंने दो तीन साल के अंदर सीखा है, ये चीज में मुझे लगता है अपॉर्चुनिटी है, धीरे धीरे जैसे आप मार्केट से इंट्रोड्यूस होते हो आपको अपॉर्चुनिटी दिखती है, right time right execution right लोगों के साथ आपको वो किक दे देता है, राइट। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ फैक्ट्स दिखाना चाहूंगा और उसके बाद एक मैसेज शेयर करना चाहूंगा, ये बहुत जरूरी है। पिछले आठ साल के अंदर सिर्फ सात लाख जॉब्स लगी हैं सरकारी सेंटर के अंदर, सिर्फ सात लाख जॉब्स लगी हैं। बाईस करोड़ बच्चों ने अप्लाई किया था, बाईस करोड़ एप्लीकेशंस हमारे यहाँ पे लगी हैं, जिनमें से सात करोड़। रिपोर्ट ये कहती है कि 0.33% लोगों का सिलेक्शन हुआ है, मतलब सौ बच्चे अगर अप्लाई कर रहे हैं तो मुश्किल से एक का सिलेक्शन हो पा रहा है। तो वो एक व्यक्ति तो बड़ा खुश हो गया क्योंकि मतलब उसके लाइफ घर में सारे लोग खुश हैं, पर जो 99 लोग हैं जो दुखी हो गए, जिनके अर्ली ट्वेंटीज, 21, 22, 23, 24, चार पांच साल लोग निवेश किए, पैसा लगाया, और जो एक होता है ना यार सेल्फ रिस्पेक्ट होता है, सेल्फ बिलीफ होता है, खुद के अंदर का जो गुरूर होता है, वो सारा का सारा यूं हर साल घटता जाता है और व्यक्ति तेईस, चौबीस, पच्चीस साल की उम्र में पहुंच जाता है और अपने आप से ये सवाल करता है, भाई मैं किसी काम का भी हूं या नहीं हूं, मतलब मेरी कोई वर्थ भी है। जो एप्रिसिएशन शब्द वो ढूंढ रहे होते थे, वो एप्रिसिएशन का डी एप्रिसिएशन, मतलब अंदर से व्यक्ति डिमोटिवेट होने लग जाता है। तो इसलिए खुद के लिए एक डेडलाइन बनाना बहुत जरूरी है कि अगर मैं कोई चीज कर भी रहा हूं तो इस चीज को मैं दो साल दूंगा, मैक्स तीन साल दूंगा। हाँ यार, ऐसे लोग भी आपको मिलेंगे जिन्होंने छह साल, आठ साल, शायद दस साल के बाद सक्सेस पाई हो। आपको अपने साथ ऑनेस्ट रहना है, आप अपनी लाइफस्टाइल किस प्रकार से रहना चाहते हो, ठीक है, क्योंकि वो समय वापस नहीं आता। आठ साल के अंदर सात लाख जॉब्स, बाईस करोड़ एप्लीकेशन, ये सेंटर की बात हो रही है, स्टेट एडिशनल होते हैं। ये सारी की सारी ग्रेड ए जॉब्स हैं यार, जो कि सारी की सारी आप कर सकते हो, सिर्फ आईएएस आईपीएस नहीं होता, बाकी सारी भी बहुत अच्छी अच्छी ग्रेड ए जॉब्स होती हैं, grade B, grade C, grade D, इस प्रकार से सब है। इसके बारे में सर्च कर सकते हो, वीडियो लंबा हो जाएगा। इनके क्या क्या पेज होते हैं वो भी मैंने आपको यहाँ पे दे दिखा दिया है। आप सेवन्थ पे कमीशन सर्च करना, उसमें ग्रेड सर्च करोगे तो आपको पता चल जाएगा क्या सैलरी ब्रैकेट होता है। अब एक और मैं चीज यहाँ पे बताना चाहूंगा, बीस से चौबीस साल की उम्र के जो लोग होते हैं उनमें इकतालीस परसेंट जो लोग हैं वो अनएम्प्लॉयड हैं।
क्योंकि 20 से 24 वो होता है जब व्यक्ति ट्राई कर रहा होता है कि यार मुझे शायद सरकारी जॉब मिल जाए, या वो प्रिपेयर कर रहा होता है किसी प्राइवेट सेक्टर की जॉब के लिए कि अभी मैं देख रहा हूं कि मुझे बेस्ट क्या हाथ आ सकता है। जैसे ही व्यक्ति 24 को क्रॉस करता है उसके दिमाग में एक टेंशन बनना स्टार्ट होता है और 25 से 29 में सिर्फ 9% ही लोग अनएम्प्लॉयड रहते हैं। सारे लोग धीरे धीरे जहां जहां अपने हिसाब से सेटल होने शुरू हो जाते हैं। और जैसे ही व्यक्ति 30 साल के ऊपर जाता है ना यार, ये नंबर 9.8% से और नीचे गिरे और नीचे गिर जाता है। मैं आने वाले समय में यहाँ पे आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पे दिख रहा है 20 से 24 साल की उम्र में 23% लोग अनएम्प्लॉयड हैं। फिर जब वो व्यक्ति 29 हिट करता है तो 10% है। 30 प्लस होते ये नंबर 3% पे ड्रॉप हो जाता है। एज के साथ धीरे धीरे अनएम्प्लॉयमेंट, क्योंकि व्यक्ति कहता है कहीं भी जगह मिले अब मेरे को ले लेनी है। वर्कफोर्स में यार वो व्यक्ति भी आते हैं, आप अगर चाय पकौड़ा बेचते हो तो आप भी अनएम्प्लॉयड माना जाओगे। अगर आप किसी खेत के यहाँ कहीं काम करते हो, कैजुअल लेबरर हो, कुछ भी हो, किसी भी प्रकार का आप काम करते हो तो आपको वर्कफोर्स का हिस्सा माना जाता है। अगर आप खेती कर रहे हो तो उसको भी वर्कफोर्स का हिस्सा माना जा रहा है। तो होता क्या है, हर व्यक्ति कोशिश करता है अपने अर्ली ट्वेंटीज के अंदर, और उसके बाद कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं चाहे उसकी मन की चीज है या नहीं है, वो सेटल होने लग जाता है। ये ग्राफ आपको डिप होते हुए दिखेगा। अब इसी का ये सारे के सारे लोग जा कहाँ रहे हैं, इसको मैं नेक्स्ट स्लाइड पे आपको दिखाना चाहूंगा। ये टाइम्स ऑफ इंडिया ने यार अपना एक रिपोर्ट बनाया था। ये है सेल्फ एम्प्लॉयड। सेल्फ एम्प्लॉयड में हर एक व्यक्ति आ गया। अगर कोई रोड साइड मैकेनिक है तो वो भी सेल्फ एम्प्लॉयड है, कोई बिजनेस रन कर रहा है तो वो भी सेल्फ एम्प्लॉयड है, ठीक है। इसके अंदर कोई, फिर से बता देते हैं, कोई चाय की दुकान है, पकौड़े की दुकान है, कोई रेस्टोरेंट है, कोई ढाबा है, हर व्यक्ति सेल्फ एम्प्लॉयड है। तो यहां आप देखोगे जैसे जैसे एज बढ़ता जाएगा वैसे वैसे नंबर ऑफ सेल्फ एम्प्लॉयड लोग आपके बढ़ते जाते हैं। तो ये जो अर्ली ट्वेंटीज होती हैं, इसे हमें बड़ा सोच के समझ के, मेरी क्या अंदर की स्ट्रेंथ्स हैं, मैं कौन सा बच्चा हूं, क्या मैं खुद अपना इसको, क्या मेरा सिर्फ गोल है ये या मेरा ये पर्पस भी है, ये अपने आप से आप थोड़ा पूछना। क्या मैं 10-12 घंटे इसके लिए लगा सकता हूं अगले 3 साल? क्या मैं बिना इंस्टाग्राम, यूट्यूब की रील वगैरह इन सब चक्करों में फंसे हुए, कोई लड़के लड़की के चक्कर में फंसे हुए, कोई नशे की चीज में फंसे हुए, कोई और इधर उधर दोस्त के नाम से भटकने से, किसी और को देख के डीमोटिवेट, इन सारी चीजों से लड़के क्या मैं ये चीज कर सकता हूं? अगर आंसर आता है हाँ, तो आप वो चीज कर सकते हो। एक यहाँ पे मैं स्टार्ट और आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, जो पूरी वर्कफोर्स है, हमारे सबसे ज्यादा लोग कहाँ हैं? किसान, 45.5% के करीबन फार्म सेक्टर है जिसमें हमारा एम्प्लॉयड लेबर फोर्स लगा हुआ है। तो तभी मैंने शुरुआत में एक नंबर शुरुआत का 10,000 रखा था, क्योंकि जब प्राइवेट सेक्टर सोचते हो उसका मतलब 1 लाख नहीं है और गवर्नमेंट सेक्टर का मतलब आईएएस ऑफिसर नहीं है। एक बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम, इनफैक्ट मेजॉरिटी उसके नीचे कहीं पे आता है। 45% हमारी वर्कफोर्स जो है वो खेती के अंदर है, और जो अब खेती के अंदर नहीं है वो किस प्रकार से डिवाइडेड है? सबसे बड़ा है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जिसके अंदर 39% लोग हैं। ये सारा वो डिपार्टमेंट है जो नॉन एग्रीकल्चरल है, ठीक है। नॉन एग्रीकल्चरल सेक्टर में 39% लोग एग्री मैन्युफैक्चरिंग में है, 22% लोग एजुकेशन में। जो हम बोलते हैं ना गांव में, टाउन्स में, शहरों के अंदर कि यार और कुछ नहीं तो टीचर बन जाना, प्राइमरी टीचर बन जाना, सेकेंडरी टीचर बन जाना, तो वो सारे स्कूल के जो टीचर्स हैं, एजुकेशन एक बड़ा इंपॉर्टेंट है। जो आपका पूरा IT वगैरह सेक्टर है उसके अंदर 11% लोग हैं, हेल्थ के अंदर मात्र 10% लोग हैं। तो इस प्रकार से ये चार्ट भी आपको एक काफी अच्छी रियलिटी बता रहा होगा कि सारे लोग कहां पे क्या-क्या काम कर रहे हैं।
कॉलेज के जो ये तीन से चार साल है, ये आपके लाइफ के सबसे इंपॉर्टेंट साल हैं जो कि आपकी डायरेक्शन बता रहे होंगे। देखो यार, सिर्फ जोर लगाना काफी नहीं होता, जोर तो इस दीवार के लगा लो, ये दीवार कहीं नहीं लेगी, पर किस डायरेक्शन में जोर लगाएं ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। और वो तब पता चलता है जब आप अवेयर होकर थोड़ी चीजों को ऑब्जर्व करते हो, मेरे आस पड़ोस के लोग क्या काम कर रहे हैं, मेरे लिए क्या काम ठीक रहेगा। अपने खुद के आप कैरेक्टर को जानते हो यार कि मैं तीस साल के अंदर किस प्रकार का काम हूं, क्या मैं वो व्यक्ति हूं जो हमेशा थ्राइव करना चाहेगा, ग्रो करना चाहेगा। आज चाहे मैंने ज्वाइन करा हो फोर्टी थाउजेंड की सैलरी पे, पर मुझे यह पता है आने वाले टाइम में मैं वो व्यक्ति बन जाऊंगा जिसका पांच लाख पर मंथ होगा, मैं अपने काम में इतना बढ़िया बन जाऊंगा। मैं वो व्यक्ति बन जाऊंगा जो शायद कल को अपना खुद का वेंचर खोल ले और किसी टाइम पे मैं शायद पचास लाख पर मंथ कर पाऊं। क्या आपका इस तरीके के अगर विजन है तो वो सारी जो आपकी भूख है वो प्राइवेट सेक्टर कर पाएगा। शुरुआत भले ही छोटी हो पर आप अंत को बढ़ा सकते हो अपने दम के बेसिस पे। गवर्नमेंट सेक्टर आपको अलग तरह की चीजें कर प्रोवाइड करेगा, पर याद रखना सौ में से एक बच्चे का सिलेक्शन वहां पे होता है। और यहां पे है कि यार घुसना मुश्किल नहीं है, पर अगर आप में दम हुआ तो यहां से आप इवेंचुअली यहां पर पहुंच सकते हो। हाँ, मेहनत तो यार करनी पड़ेगी। मम्मी पापा यार मुझे मुझे याद भी याद है, पापा कहा करते थे हर व्यक्ति को अपने एजुकेशन टाइम में दो से तीन साल जबरदस्त घिसना होता है। कुछ बच्चे आईआईटी की तैयारी के टाइम में घिस लेते हैं, इलेवन ट्वेल्थ में मेडिकल की तैयारी के वक्त। कुछ व्यक्ति कॉलेज के दौरान घिस लेते हैं सरकारी नौकरी या प्राइवेट सेक्टर की नौकरी के लिए। तो दो से तीन साल तो एजुकेशन में घिसना जरूरी होता है। और उसके बाद जब आप अपने काम के अंदर कूद जाते हो तो अगर किसी ने दस साल दबा के लगा दिए, मतलब दस साल किसी ने ऐसे लगा दिया ना कि भाई कुछ लेफ्ट राइट नहीं देखना, मतलब सिर्फ काम है, तो ये व्यक्ति करियर में खींच जाते हैं। दस साल में तीस साल का सामान खींच जाते हैं। यार एक चीज अपने स्टूडेंट्स को और बताना चाहूंगा, अभी हमारा एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा कम है। मैं मैं हमेशा बोलता हूँ जो व्यक्ति अठारह साल का हो गया उसका जन्म हुआ है, तो अगर मैं पच्चीस का हूँ तो मेरी मेरा एक्सपीरियंस सात साल का है, ठीक है। मैं भी मैं भी अभी एक बहुत छोटे बच्चे हैं, अठारह साल का बच्चा तो जस्ट अभी बॉर्न हुआ है, उसको बस स्कूल का एक्सपीरियंस है, बाहरी वर्ल्ड का इतना एक्सपीरियंस नहीं है, पर इसको मिल गया इंटरनेट। अब आई फॉर इंफॉर्मेशन भी होता है और आई फॉर इंटरनेट भी है। इंफॉर्मेशन से तो फायदा है कि भाई कोई अच्छी चीज थी वो हमें पता चल गई, हमारे तक एजुकेशन पहुंच गई। पर इंटरनेट में क्या है, इस बच्चे को दुनिया भर का कंटेंट बम्बार्ड कर रहा है, रील्स के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, नेटफ्लिक्स के माध्यम से, प्राइम के माध्यम से, पॉडकास्ट के माध्यम से, बड़ा बड़ बड़ा बड़। अब इसे ये नहीं पता कौन सा मेरे लिए सही है, कौन सा मेरे लिए सही नहीं है। ये सही है पर मेरे लिए, मेरे केस में गलत है, ये मेरे लिए वर्क करेगा, ये मेरे लिए वर्क नहीं करेगा। वहीं एक व्यक्ति होता है जो मान लो थर्टी एट ईयर्स का है, ये व्यक्ति क्या है बीस साल से इंडस्ट्री में घूम चुका है, इसे पता है कि यार हाँ ये बात मेरे लिए सही है, ये बात गलत है, ये बात गलत है पर मेरे लिए वर्क करती है, तो ये बेटर ग्रैब कर पाता है उस चीज को as compare to this student. तो कई बार इस बच्चे के पास इतनी इंफॉर्मेशन हो जाती है, too much analysis is paralysis. बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन होने के बाद व्यक्ति एक्ट ही नहीं कर पाता, वो जाम हो जाता है, करना क्या है। तो हमें ये बच्चा बनने से यार बच के रहना है। इंटरनेट पे, इंस्टाग्राम पे अगर आपको फर्क पड़ रहा है कि भाई कोई शो जो आते हैं उनमें क्या चल रहा है, ठीक है, बिग बॉस में क्या चल रहा है, फलाना शो में क्या चल रहा है, एमटीवी टाइप के कुछ शो आते हैं उनमें क्या चल रहा है, तो आपका ध्यान, आपके गोल्स क्लियर नहीं है। आपको एकदम क्लियर गोल होने जरूरी है, प्रायोरिटी वाइज। ये दो गोल ही मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, अगले दो साल में सिर्फ इनके ऊपर लगाने वाला हूं। अगर ये क्लैरिटी नहीं है तो हमें ज्यादा समय लगेगा और उसके बाद भी दिक्कत हो सकती है हमारे। यूं समझो यार, अपने आप को एक पवित्र नदी की तरह मानो कि मैं बहुत ही पवित्र नदी हूं, क्लीन, जिसमें मीठा पीने वाला पानी है, और अब आप एक बहुत ही पॉपुलेटेड दिल्ली जैसे शहर के बीच में से जा रहे हो, और ये दिल्ली सिग्निफाई करता है इंटरनेट को। दुनिया भर का कूड़ा अब आपके अंदर फेंका जाएगा। अब आपने अगर वो सारा कूड़ा अपने अंदर ले लिया दिमाग के अंदर, तो आप पॉल्यूटेड हो जाओगे। तो आपको अपने बड़ा अवेयर रह के कहना पड़ेगा, ये कूड़ा मेरे काम का नहीं है, ये कूड़ा मेरे काम का नहीं है, ये कूड़ा मेरे काम का नहीं है, ये कूड़ा मेरे काम का नहीं है। हाँ, ये इंफॉर्मेशन है, इसको मैं ले लूंगी। इस तरीके से इमेजिन करना। Sometimes too much analysis is also paralysis, it is important to execute, right. थोड़ा बहुत सोचो और उसके बाद एग्जीक्यूट करना जरूरी होता है। Hope this video help, right. बहुत पॉजिटिव रहना यार इंडिया को लेके, हमारे आने वाला टाइम हमारे लिए है और सरकार के ऊपर हमें यहाँ डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं है। इतने सारे एंटरप्रेन्योर सब आ रहे हैं, आने वाली जनरेशन जो है उसको अपने ऊपर ये भार उठाना जरूरी है कि मैं इस देश के अंदर पैदा हुआ हूं, मैं क्या करने वाला हूं, मैं क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता हूं। मैं सिर्फ जॉब ही अकेले क्यों ढूंढूं, कल को जॉब करके एक्सपीरियंस गेन करके मैं खुद भी और लोगों को और जॉब्स दूंगा। इस तरीके के हमारे बड़े विजन होने चाहिए। हमें दूसरों से अब जेलेसी नहीं लेनी, दूसरों से सीखना है कि यार ये व्यक्ति है, ये इतना कर गया, मतलब मैं भी कर सकता हूं। पहले कहते थे गांव में अगर एक व्यक्ति सरकारी जॉब में निकल जाता है ना, तो पीछे पीछे अगले पांच दस साल में और कई सारे बच्चे निकल जाते हैं कि हमारे गांव से यार एक व्यक्ति निकला, अब तो हम भी पढ़ के निकल जाएंगे। ऐसे ही अगर आपको कोई एंटरप्रेन्योर दिखे अब अपने सेक्टर के अंदर, तो यूं सोचा हमारे स्कूल कॉलेज से एक एंटरप्रेन्योर पहले निकला, हम भी सारे के सारे निकल जाएंगे। तो ये ट्रेंड हमें अभी चाहिए। हमें सिर्फ जॉब सीकर नहीं, हमें जॉब क्रिएटर्स भी चाहिए और उन सभी चीजों को हमें अप्रिशिएट करना है। और हम बड़े थैंकफुल हैं कि इस एरा के अंदर हम आज के दिन पैदा हो पाए। देखो दिक्कतें हर समय आती है, बस हमेशा ये याद रखना, आज दिक्कतें ज्यादा हैं या हमारे दादा परदादा के समय दिक्कतें ज्यादा थी, जब काम करने को सिर्फ एक खेत हुआ करता था, बारिश पे हम डिपेंडेंट हुआ करते थे और प्राइवेट सेक्टर में कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी, शायद जिस एसी या पंखे के नीचे आप अभी बैठे हो वो चीज भी प्रोवाइड नहीं होती थी। एक उस जमाने से निकल के अब हम इस सेक्टर के अंदर आ गए हैं। छोटी चीजों को हमें अवॉइड करना है, काफी क्लियर गोल्स हमारे होने चाहिए और अपने कॉलेज को अच्छी तरीके से यूटिलाइज करें। तब तक के लिए love you all, take care and see ya.